ये हम लोग अगला क्वेश्चन देखने वाले हैं, Question no. 5। चलिए देखते हैं। Question no. 5 बोल रहा है सीमा 8% वार्षिक दर से 3 वर्ष बाद रुपए 72 ब्याज के रूप में देती है। ठीक है, तो बोल रहा है बताइए उसने कितना धन लिया था। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर देखिए सीमा एक लड़की है जो क्या करती है, किसी से कुछ राशि उधार ले रखी है। ठीक, बट बोल रहा है कि उसका जो दर है यानी रेट कितना है, 8% वार्षिक है और टाइम दे रखा है 3 साल। मतलब वो पैसा को कितने साल तक रखी थी, 3 साल तक रखी थी और 3 साल के बाद वो दे रही है कितना, 72 रुपया ब्याज दे रही है। तो आपको बता देना है कि वो ली कितना थी, यानी आपको मूलधन बता देना है। ठीक है, तो यहाँ पे सबसे पहले हम लिख लेंगे, यहाँ क्या दिया हुआ है, दर दे रखा है, दर कितना है 8%। ठीक है, यहाँ पे समय, समय कितना है आपका 3 वर्ष। ठीक है, आगे यहाँ पे दे रखा है आपका साधारण ब्याज, साधारण ब्याज कितना दे रखा है 72 रुपया। तो यहाँ से हमको निकाल देना है मूलधन। ठीक है, तो चलिए देखते हैं इसको क्या करना है। हम लोग जानते हैं साधारण ब्याज का फार्मूला क्या होता है, एस आई बराबर पी गुना आर गुना टी बटा में 100, यही होता है ना। तो चलिए अब यहाँ पे आपको क्या फाइंड करना है, ये पी फाइंड करना है। ठीक है, तो फिर से हम लोग क्या करेंगे, इसको इसके नीचे 1 करके क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे, गुना कर देंगे। ठीक है, चलिए अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, एस आई गुना 100। अब फिर से हमको यहाँ पे पी को रखना है सिर्फ, तो ये दोनों को क्या करना पड़ेगा, इधर भेजना पड़ेगा। तो यहाँ पे गुना में है, बराबर की इस साइड आएगा तो किसमें आ जाएगा, भागा में। यहाँ क्या आ जाएगा, आर गुना टी बराबर पी। चलिए अब इसी को आगे बनाते हैं। ठीक है, तो यहाँ एस आई आपका कितना है 72 गुना ये 100, नीचे कितना था आर, तो आर कितना दे रखा है 8 गुना टी कितना टाइम, टाइम आपका है 3 वर्ष। चलिए यहाँ से कितना हो जाएगा, आठ एकम आठ, आठ नौ बहत्तर, तीन एकम तीन और ये तीन तिया नौ। अब क्या हो जाएगा, यहाँ से 3 गुना 100 बोले तो 300 रुपया, यानी कि मूलधन उसका कितना था 300। ठीक है, चलिए फिर मिलेंगे अगले वीडियो में।